इंदोर दोरे पर आए केंद्री चुनाव आयोग के आयुक ने कहा कि आने वाले दिनों में अधिक से अधिक मद्दाताओं को जोड़ना ही विभाग का प्रमुक लक्ष है। इसके अलावा चुनाव प्रक्रिया को पारदर्शी बनाने के लिए भी विभाग लगातार प्रयास कर रहा है। यह संदेश दिया जाता है कि अगर आप 18 साल के हो गए हैं तो अब आगे आईए अपना नाम मद्दाता सूची में दर्ज कराईए और जब भी चुनाव हों तो वोट करिए। तो इस प्रोग्राम के वज़े से सारे देश में सारे राज्यों में सब जगह जो संचित पनरीक्षन होता है उसमें रजिस्टर कराने के लिए भारी संख्या में लोग आते हैं। और इस बात को और जगह फैलाने के लिए हर साल हम लोग एक मतदाता महुत्सव करते हैं और मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाते हैं पूरे देश में तो आपके जिले में भी यहां मनाया जाएगा किलेक्ष साब ने हमें बताया है कि 25 जनवरी को यहां भी मतदाता दिवस मना वही लगातार मद्दाता सूची में आने वाली गडबडियों की शिकायत और फरजी वोटर आईडी बनाने जैसी गतिविधियों पर भी चुनाव आयोक ने जल्दी इस तरह की समस्याओं को दूर करने की बात कही प्लक करने के लिए उनको रोकने के लिए निर्देश जारी कर सकते हैं कर दिये जाते हैं ताकि वो भविश में ना हो पाए चुनाव में ट्रांस्पिरिंसी को लेकर आयोक ने मद्दान केंद्रों पर माइक्रो अब्जर्वर की तेनाती और वेब कास्टिंग कराने जैसी विवस्थाएं की हैं अब विभाग मद्दान के इंद्रों पर वीबी पैट जैसी मशीने लगाएगा नई मशीन भी हम लोग कई जगे लगा रहे हैं जिसको कहते हैं वोटर वेरिफाइबल पेपर ओडिट ट्रेल बीबी पैट ये लगाते हैं जिससे क्या होता है कि इलेक्रोनिक वोटिंग मशीन में जब भी वो मद्दाता अपना किसी को चुनके वटन दबाता है उसको इनके लिए मद्दाता देख ले संतुष ठोले कि उसने वटन जो दबाया वही चुनाल चिन आया की नहीं और वो फिर कटके नीचे ड्रॉप बॉक्स में गिर जाता है अगर किसी भी तरह की एवियम की खराबी या मैनिपुलेशन या गडबड़ी की किसी को कोई शिकायत ह होती है तो दोनों काउंट किये जा सकते हैं सिंबल और जो वोट है और उसको मैच किया जाता है तो मैच करने में जो आता है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ तो इस तरह के कई चीजें हैं इसमें जो यह साबित कर सकते हैं कि पूरे पारदर्श्री तरीके से बिना किसी की कारिप्रणाली में कई तरह से नए प्रयोग दिखाई देने का भी विभाग के आयुक ने दावा किया ब्यूरो रोपोर्ट डी लाइफ नीउस